ओम श्री गनेशा नमा दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है ओम गनपती समाधान यूट्यूब चैनल में दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं तेरे मई गुरुवार आज के मिथुन रासी फल के बारे में इस दिन इनका वेबसाय और बिजनेश कैसा रहेगा, केरियर कैसा रहेगा, घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और आज के दिन इनको कौन-कौन सी सावधानिया रखनी होंगी और कौन-कौन से उपाय करने होंगे जिससे आज का दिन सांधार और सफलता भरा रहे दोस्तों वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोर्फ किसन की बेल को दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नई नई वीडियो सबसे पहले पहुँच सके चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिट्यू रहने वाला है दोस्तों आज के दिन खूब सकारात्मक सोच रखें ताकि पुरानी गल्तियों को दोहराने से पच सके साथ ही धेरिये रखने में ही समयदारी होगी सौभाव में विनम्रता बनाए रखें अन्यता अपने भी आप से नराज हो सकते हैं कारियेस तल पर पूरी बात सोने बिना तीक ही प्रकरिया ना ही दे तो बहतर होगा साथ ही भविसे की चिंताएं वर्तमान खराब कर सकती है कामकाज में चोटी सी गल्ती नकारात्मक परिणाम दे सकती है पूरी सतर्पता के साथ काम पुरा करें युवाव के लिए दिन लगबग सामाने रहेगा हेल्थ को लेकर सावधान रहने की बेहत जरूरत होगी खास कर सुगर पेसेंट या हाई बीपी के लोगों को अधिक चिकनाई युक्त भोजन करने से बचना होगा परिवार में सुख सांती के लिए अरध्य देव की पूजा अर्चना से मन सांत होगा और आर्थिक हालात एस्तिर रहेंगे साथी जगडे और विवास से दूर हैं और स्वास्त के पिर्ति आपको चोकस रहना होगा जिया दोस्तो आज जीवन साथी की बात को महतो देना होगा और साथी आज कोई अच्छी खबर भी आपको मिल सकती है आज यात्रा से सावधान रहें, सजग रहें साथी नोकरी पे सा लोगों की चिंताई भी आज बढ़ सकती है दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगिटिव रहने वाला है दोस्तो आज जोखिम के कारियों में सावधानी जरूर है साथी अनावस से खर्चे भी बढ़ सकते हैं बच्चों के भविशे की चिंताई रहेंगी स्वास्त को लेकर मन में चिंताई बनी रहेंगी मन में निरासा का भाव जागरित हो सकता है और साथी अत्य दिक आत्मिश्वास आपको संकट में भी डाल सकता है और साथ ही अधिक दूरी की यात्राव से आपको सावधान रहना होगा कारियों में बेवजे की बादाई भी उत्पन हो सकती है दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका विफसाय कैसा रहेगा इस समय विफसाय को बढ़ाने के लिए पार्टनर्सिप लाबधायक साबित होगी और कारिय का धायरा भी बढ़ेगा साथ ही आर्थिकिस्तिति में भी सुधार आएगा और नोकुरी में इस्तान तरांट की संभावना बन रही है साथ ही साथ प्रिष्टित लोगों से मुलाकात आपके विफसाय को तुरत गती प्रदान करेगी इसलिए अपने कारियों के प्रती इमानदारी से समर्पित रहें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी वहवाई की जीवन सुक में रहेगा और प्रेम संभन्दों में भी निखार आएगा इससे आप दोनों में नजदी क्या बढ़ जाएंगी और साथ ही मनोरंजन संभन्दी कारियों में भी समय वहतीत होगा इससे दामपत्य जीवन में बदूरता बनी रहेगी प्रेम संभन्दों के लिए बहतर समय रहेगा की गई कोशिसों में आपको सफलता अवश से प्राप्त होगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहेगा दोस्तो आपको कई बार आगा किया गया है स्वास्त से संबंदित कोई पुरानी समस्या उत्पन हो सकती है इसे आप गंभीरता से ले और तुरंत इलाज कराएं इसके लिए मेडिटेशन और योगा पर अधिक ध्यान दे जिससे समस्या तुरंत समाप्त हो सके और नियमित योग करें वियायाम करें और अधिक स्वस्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाई अवश्या करें श्री भगवान विश्णु जी को एक मुखी नारियल अर्पित करें और 108 बार इस मंत्र का जाप करें ओम नमो भगवते वासु देवाए ओम नमो भगवते वासु देवाए दोस्तो ऐसा करने मात्र से आपकी सभी समश्याएं दूर होंगी आपको विश्णु भगवान का सिरवत प्रातो कमेंट में जे विश्णु अवश्य लिखें धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुब और मंगल में हो